12 से 18 जून 2023 तक चलने वाले सप्ताह का rashifal लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूं। नमस्ते, मेरा नाम है योगेश शर्मा। स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और इस rashifal में आगे बढ़ने से पहले विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं मेष यानी Aries से। भाई खर्चों से सप्ताह शुरू हो रहा है, खर्चों के लिए तैयार रहिए, लेकिन जो जो सप्ताह आगे बढ़ेगा आपके जीवन की क्वालिटी सुधरती जाएगी और सप्ताह के अंत तक आपको धन के भी काफी लाभ होंगे या पैसे के बारे में कई शुभ समाचार आने वाले हैं। इस सप्ताह में आपके कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट्स करने के भी योग बन रहे हैं और इवन आपके कोई सरकारी अगर कोई दिक्कत आ रही थी ना, वो भी अब चीज़ जो है सॉर्ट होने की तरफ जाएगी। जिन लोगों की शादी नहीं हुई है अभी उनको थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़ सकता है और जो ऑलरेडी मैरिड हैं उनको थोड़ा सा अपने जीवन साथी को ज़्यादा मना के रखना है, उनकी तरफ थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है, नहीं तो दिक्कतें हो सकती हैं। एक सरल उपाय है और वो उपाय है कि मंडे वाले दिन मीठा दूध बरगद के पेड़ को चढ़ा दीजिए, उससे सारा सप्ताह आपका खुशनुमा भी बीतेगा और आपको जो गुड न्यूज़ आनी है वो रुकेंगी नहीं, सीधी आप तक पहुंचेंगी। अब बात करते हैं वृष यानी Taurus वालों की। भाई इस सप्ताह में इनकम में कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन हो सकती है, लेकिन इनकम की फ्लक्चुएशन तो उन लोगों के लिए होती है जो व्यापारी हैं या जो अपना काम कर रहे हैं। जो नौकरी में हैं उनको अपने वर्क प्लेस पे कहीं ना कहीं कोई ब्लॉकेज आ सकती है या अगर उनके कोई एरियर आने थे वो रुक सकते हैं, यानी धन रुक सकता है और खर्चे बढ़ सकते हैं। इसकी वजह से सारा सप्ताह आपको फाइनेंशियल मैटर्स को लेके कहीं ना कहीं कोई टेंशन रह सकती है। थोड़ा सा हेल्थ की भी आपको केयर करनी है, लापरवाही से होने वाली हेल्थ की दिक्कतें आपके लिए इस सप्ताह में बढ़ सकती हैं। वाणी पे कंट्रोल रखिए और थोड़ा सा दिमाग को ठंडा रखिए। ये रेसिपी है इस सप्ताह में सुखी रहने की और सही रहने की। एक ही उपाय है, पीला फूलों का हार लीजिए और उसको शिवलिंग पे मंडे वाले दिन अर्पण करके आइए। बस इससे सारे सप्ताह की अच्छी ऊर्जाएं आपके साथ जुड़ जाएंगी। अब Gemini यानी मिथुन वालों की अगर बात करें तो भाई वर्क प्लेस पे बॉसेस से बना के रखिए। बिना बात के एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, वो लोग आपके बारे में नेगेटिव सोच सकते हैं। व्यापार में आपके सप्लायर जो हैं उनसे पेमेंट को लेके कोई ना कोई मतभेद हो सकता है। इस सप्ताह में अगर आपको इन्वेस्ट ही करना है ना तो आप गोल्ड में इन्वेस्ट करिएगा, आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इजी मनी की तरफ मत जाइएगा, कमोडिटीज शेयर्स की तरफ बड़ा कंट्रोल्ड वे में जाइएगा। इस सप्ताह में आपको अपने माता-पिता की केयर करनी है। घर में कोई एल्डरली मेंबर जो है उनके कहीं ना कहीं थोड़ा सा दिक्कत में फंसने के योग बन रहे हैं हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। बस एक ही उपाय है आपके लिए, गौशाला में जाइए, गाय को हरा चारा और अगर हो सके तो रात की भिगोई हुई हरी दाल जो है वो खिलाइए। इसके बाद आपके जीवन में ये सप्ताह जो है ना कुदरत बहुत सारी अनुकूलताएं लेकर आएगी।
अब हम बात करते हैं कर्क यानी Cancer राशि वालों की। भाई चंद्रमा की राशि है आपकी, शनि का ढैया चल रहा है और इस सप्ताह में आपके घर में या तो धार्मिक आयोजन होगा या आप किसी अच्छे तीर्थ स्थान की यात्रा करने का प्रोग्राम बना सकते हैं। अगर नहीं भी बनाया है ना तो कोशिश करिए, अगर आपके लोकल एरिया में भी कोई अच्छा धर्म स्थान, पुराना धर्म स्थान है ना, वहां पे जाना इस सप्ताह में आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा, क्योंकि इस सप्ताह में आपकी कोई नई डील होने वाली है, कुछ नए लोग मिलने वाले हैं जिनकी वजह से आने वाले समय में आपको बहुत ज्यादा फायदे होने वाले हैं और ईश्वर की कृपा जो है इस संदर्भ में आपकी करने वाली है बहुत ज्यादा मदद। इस सप्ताह में उपाय है कि आप मंडे वाले दिन थोड़ा सा गुड़ शिव मंदिर में चढ़ा के आइए और फिर देखिएगा किस तरह से ईश्वर चमत्कार के रूप में आपके साथ रहते हैं। अब बात करते हैं सिंह यानी leo साइन वालों की। आपकी जो राशि है ना, इसमें आपको बहुत ध्यान रखना है कि बुद्धि इस सप्ताह में ब्लॉकेज में जा सकती है। सप्ताह के शुरू होते ही ना आप उड़ा उड़ा सा महसूस करेंगे, डिटैच सा महसूस करेंगे, कोई भी क्रिएटिव चीज आपको सूझेगी ही नहीं। लेकिन फिक्र मत करिए, एक दो दिन का ही समय है ये। उसके बाद बुधवार से लेके ऑनवर्ड्स आपके लिए लगातार इस सप्ताह में एक अच्छी रिकॉग्निशन का समय है, नए लोग मिलेंगे, काम कारोबार में अच्छे परिवर्तन आ सकते हैं। जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी अति शुभ समय है। बस आपको इस सप्ताह में बिना पढ़े किसी भी डॉक्यूमेंट पे साइन नहीं करने हैं, उसमें फंसने के आसार बन जाएंगे। और अगर इस सप्ताह में आपने लोन भी लेना हुआ ना, तो उसको सप्ताह के सेकंड हाफ तक पोस्टपोन करिए। फर्स्ट हाफ जो है वो लोन वगैरह लेने के लिए आपकी फेवर में नहीं है। तो उपाय क्या किया जाए इस सप्ताह में? एक ही उपाय है, वो है बिस्किट या आ, ये जो बंस होते हैं, ब्रेड होती है, ये आवारा कुत्तों को रोज दीजिए, चाहे दूध के साथ दे दीजिए, चाहे वैसे ही दे दीजिए। सप्ताह के सातों के सातों दिन ये उपाय करिए, क्योंकि ये उपाय इस सप्ताह में आपके लिए कुदरत का कनेक्शन आपको देने के लिए एक ज़रूरी उपाय है। अब अगर कन्या यानी virgo वालों की बात करें तो भाई जीवन साथी से एक तो बना के रखिए, क्योंकि उस जीवन साथी से, स्पाउस से किसी ना किसी बात पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है। व्यापार में पार्टनर से भी दिक्कतें हो सकती हैं और इवन आपके मुंह से वाणी या बोलबचन कुछ ऐसे निकल सकते हैं जिसकी वजह से आप खुद को बहुत ज़्यादा मुसीबत में फंसा हुआ महसूस करो। भाई जुबान से शब्द जो होते हैं ना वो तीर की तरह होते हैं, एक बार निकल गए ना फिर वापस नहीं आते हैं। तो इस सप्ताह में, बल्कि मैं तो कहूँगा हमेशा ही अपनी वाणी को बड़ा जस्टिफाइड तरीके से यूज़ करिए, यही एक रीज़न बनेगा आपके लिए दिक्कतों के आने का। तो इस सप्ताह में क्या उपाय किया जाए? छोटे बच्चों को दोपहर के समय आप स्वीट्स या टॉफियां वगैरह बांट दीजिए, चॉकलेट बांट दीजिए। और इसके अलावा किसी एक गरीब स्टूडेंट को इस सप्ताह में कोई स्टेशनरी या किसी तरह से उसकी पढ़ाई में कोई एड कर दीजिए। ये आपके लिए खाली सप्ताह के लिए नहीं, आने वाले कई महीनों के लिए बहुत ही शुभ उपाय है। अब अगर तुला यानी Libra वालों की बात करें तो भाई आप लोगों के लिए डाइजेशन सिस्टम की केयर करना बड़ा ज़रूरी है।
खान पान की अपनी हैबिट्स को सही करना बड़ा ज़रूरी है। ओवर एडवेंचरस नहीं होना है, ड्रिंकिंग और ड्राइविंग को भी अवॉइड करना है। और इस सप्ताह में अपने भाइयों बहनों से संबंध, अपने दोस्तों से संबंध बड़े अच्छे बना के रखिएगा। ये पिछले कुछ समय से आपको शिकायतें मिल रही हैं कि आप उनको क्वालिटी समय नहीं दे रहे हो, तो भाई थोड़ा सा समय उनके लिए निकालिए, क्योंकि जब दिक्कतें आती हैं ना तो आपके यार दोस्त या भाई बहन ही आपके साथ हमेशा खड़े होते हैं और वो डिजर्व करते हैं आपका क्वालिटी टाइम, जो किन्हीं वजह से आप अभी उनको नहीं दे पा रहे हो। अभी ये समय आप कर लेंगे ना ये चीज़, तो आने वाले समय में आपको बहुत सारी मदद कुदरत की तरफ से मिलने वाली है। इस सप्ताह में सब चीज़ें सही रहें उसके लिए आपने एक ही उपाय करना है। मंडे वाले दिन पीपल के पेड़ को आपने एक तो पानी चढ़ाना है और दूसरा पीपल के नीचे एक सरसों के तेल का दिया जला देना है। बस इतना भर करिए, ये उपाय आपके लिए एक ज़बरदस्त उपाय रहने वाला है। वृश्चिक यानी Scorpio, भाई आप लोगों के लिए इस सप्ताह में सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आपके जो भी काम कारोबार है ना उसमें अपने वायदे के खरे उतरिए। किसी से जो भी प्रॉमिस करना है आपने वो प्रॉमिस निभाइए, चाहे उसके लिए जो मर्जी आपको करना पड़ जाए। किसी भी काम को कल पे नहीं टालना है, मुंह से निकाली हुई बात को पूरा करना है और सोच समझ के प्रॉमिस करना है। केवल इतना भर करिए, ओवर प्रॉमिस करने से बचिए। इस सप्ताह में अंडर प्रॉमिस से काम चलाइए, तभी ये जो सप्ताह है ना आपके लिए बढ़िया रह पाएगा। इस सप्ताह में हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाइए मंगलवार वाले दिन। इससे खाली सप्ताह में नहीं, आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा सहायता मिलने वाली। अब अगर धनु यानी Sagittarius वालों की बात करें, भाई आप बहुत ज़्यादा मेंटल ट्रॉमा से निकल रहे हैं। इस समय में माइंड ब्लॉकेज की तरफ जा रहा है। आपको खुद को रोज़ मोटिवेट रखना है। सराउंडिंग से मोटिवेट करिए, मोटिवेशनल वीडियोस देखिए, किताबें पढ़िए, आई डोंट केयर, लेकिन मन को मोटिवेट रखना है। तन तो अपना फूड ले लेता है, मन का फूड होता है मोटिवेशन, वो इस सप्ताह में आपको देते रहना है, नहीं तो आपके ओवर थिंकिंग की वजह से आप एंग्जाइटी में जा सकते हैं। हेल्थ की भी आपको केयर करनी है और उपाय के तौर पे एक सरल उपाय है और वो है पीला धागा, जो सूत का धागा होता है, पीपल के पेड़ को मंडे वाले दिन सात बार राउंड लगा के बांध आइएगा और उसको नॉट नहीं लगानी है, बस ऐसे ही फंसा के आ जाइएगा। ये उपाय इस सप्ताह में आपकी बड़ी सहायता करने वाला है। अब अगर मकर यानी Capricorn वालों की बात करें तो आप लोगों के लिए चीज़ों को कल पे टालना एक पॉइजन का काम कर रहा है। आप लोगों के लिए इधर की बातें अगर उधर कर रहे हैं तो संभल जाइए, ये भी आपके लिए दिक्कत है। आपके लिए एक बहुत बड़ी एडवाइस है इस सप्ताह में, शो ऑफ से बचिए, शो ऑफ ना करिए चीज़ों को। जितना दिखावा करेंगे उतना नज़र लगने का असर आपके बढ़ते चले जाएंगे। इस सप्ताह में आपके लिए कुछ अच्छी न्यूज़ है कि कोई रुका हुआ धन आ सकता है या अचानक धन लाभ हो सकता है। इसके लिए आपका लोगों के लिए उपलब्ध होना, अवेलेबल होना ज़रूरी है। हर फोन कॉल उठाइए, जो भी लोग आपसे मिलना चाह रहे हैं उनको समय दीजिए, क्योंकि उन्हीं से गुड न्यूज़ आपको कहीं ना कहीं मिलने वाली है। एक उपाय है, सरल उपाय है, वो है त्रिचौली जो होती है, तीन तरह का जो ये काले तिल या ये बुरादा चीनी, इनको मिक्स करके जो कीड़ियों के लिए फूड होता है, पीपल के पेड़ के नीचे आपने मंडे या ट्यूसडे वाले दिन डाल देना है। यही उपाय पूरे सप्ताह में आपकी सहायता करने वाला है।
अब अगर कुंभ यानी Aquarius वालों की बात करें तो आप लोगों के लिए ये एक रिजुविनेटिंग समय है। पुरानी दिक्कतों को दूर करके अपनी लाइफ को प्लान करने का समय है। आप लोगों के लिए समय है मन को खुश रख के, मोटिवेट रख के आने वाले एक साल की प्लानिंग इस सप्ताह में कर दीजिए। अगर आप ये कर पाएंगे ना तो यकीन मानिए ये साल आपके one of the golden years में शामिल होने जा रहा है, जिस तरह के ग्रह गोचर चल रहे हैं। आप लोगों के लिए इस समय राहु की ऊर्जा को अपने से दूर करना जरूरी है। इसके लिए आपने क्या करना है, अगर आपके एरिया में कहीं पे चलता हुआ पानी है तो दूध और जौ इतने भर लेके उनको चलते पानी में विसर्जित कराइए। और अगर आपके एरिया में चलता हुआ पानी नहीं है तो एक पानी वाला नारियल लेके उसको किसी भी मंदिर में मंडे वाले दिन अर्पण कराइए। आसान है और इससे क्या होगा, आपके जीवन में आपका जो प्लानिंग पार्ट है ना वो आपको एक तो होता हुआ भी दिख जाएगा और कल को वो प्लानिंग जो है आपके लिए आपको सफल होती हुई भी दिख जाएगी। अब बात करते हैं मीन यानी Pisces वालों की। भाई आप लोगों के लिए ये जो सप्ताह है, सबसे पहले तो पेरेंट्स की हेल्थ की केयर, दूसरे खुद की हेल्थ की केयर, और तीसरे नंबर पे आप अपना थोड़ा सा फोकस बना के रखिए, क्योंकि इधर उधर के छोटे छोटे टुच्चे मैटर्स की वजह से आप बड़ी चीज़ों को छोड़ देंगे और उसकी वजह से बहुत नुकसान उठा सकते हैं। हर कॉल लेनी है, हर इंसान से मिलना है और स्पेशली इस सप्ताह में आपको कोई भी काम कल पे नहीं टालना है और चीज़ों को वन टू टेन तक प्रायोरिटाइज करना है, कौन सी चीज़ नंबर वन पे है और कौन सी चीज़ लास्ट पे है। ये ना हो कि दसवें नंबर वाली चीज़ को आप पहले पकड़ लो और मेन चीज़ें जो है इस सप्ताह में आपसे होती हुई रह जाएं, फिर आपको होने वाले नुकसान से आपको कोई रोक नहीं सकता है। इस सप्ताह में केवल एक उपाय है और वो उपाय भी बड़ा सरल है और ये आपने सप्ताह के सातों दिन करना है। रोज़ शाम को या अंधेरा होने पे शिव मंदिर जाइए और एक सरसों के तेल का दिया या घी का दिया आप शिवलिंग की साइड पे जला के आ जाइए। ये उपाय आपको खाली ये सप्ताह नहीं, खाली अगला महीना नहीं, अगले कम से कम 200 दिन के लिए आपकी सहायता करने वाला है। तो दोस्तों ये था इस सप्ताह का आपके लिए rashifal. मैं आशा करता हूँ इससे लाभ लेके आप अपने आने वाले जीवन को बहुत ही सफल बना पाएंगे। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।